गायत्री महामंत्र एक बार मेरे साथ दोहराओ। ओम भूर्भुवः स्वः तस्य वितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। बात चल रही थी ध्यान, प्राणायाम, त्राटक और नाद, ये चार स्तर तक हम आए हैं। अब आगे की बात शुरू करते हैं, व्यवहारिक बात आज करते हैं। व्यवहारिक बात ये करते हैं कि क्रिया दो स्तर में बटी होती है, एक आंतरिक और एक बाह्य। सिद्धांत तो ये है, आंतरिक से मतलब वह है जो आपकी निधि है, जो आपकी संचय की गई है, जिसको आप स्वेच्छा से प्रयोग कर सकते हैं, वो आंतरिक है। बहुत अच्छे से समझना, आंतरिक से ही बाह्य की गति शुरू होती है, आंतरिक से ही बाह्य की गतिविधि शुरू होती है। बाह्य का तो प्रयोग हम खूब कर रहे हैं, जप भी कर रहे हैं, ध्यान भी कर रहे हैं और योग भी कर रहे हैं, परंतु आवश्यकता अंदर की शक्तियों को क्रियाशील करने की है। क्या मतलब? मतलब यह है कि अंदर के जो गुण हैं वो हमारे क्रियाशील हो जाएं। मूल उद्देश्य, मैंने पीछे केंद्र की बात आपसे की थी, ये कहा था इस दुनिया में जितने भी मिशन हैं उन सबका उद्देश्य एक ही है, मुक्ति। यानी कि वो एक उद्देश्य सब जुड़े हैं, रास्ते उनके अलग-अलग हैं, परंतु सबका मिलकर के उद्देश्य एक ही है, जीव की मुक्ति। और मैं फिर से कह रहा हूं, मुक्ति को केवल जन्म मरण मत मानना, जन्म मरण मत मानना। अगर ये बुरा होता तो भगवान जन्म मरण क्यों देता, या भगवान ही अवतार के रूप में धरती पर अवतरित क्यों होता?
ये बुरा नहीं है। बुरा तो बुरा ही है। अरे परमात्मा जीवन मुक्त होकर के धरती पर विचरण करे, परमात्मा जीवन मुक्त होकर के धरती पर विचरण करे और हर जीव उस स्तर का हो जाए, धरती का वातावरण ही वैसा बन जाए कि जो इस दुनिया में आए वो अपने आप को परम पद को प्राप्त कराता हुआ चला जाए। इस दुनिया में सभी ही उस स्तर की सोच, उस स्तर के कर्म, उस स्तर के व्यवहार, उस स्तर के गुण सब उस स्तर के हों। सोच करके देखो फिर दुनिया कैसी होगी। मैंने कल आपको बताया था, आंतरिक क्रियाएं जितनी भी हैं वो ग्रंथियों पर टिकी हुई हैं। ग्रंथियां, ग्रंथियां जो रस को छोड़ती हैं, जो रस को छोड़ती हैं। और सच को देखो, क्या हमारे अंदर रस पैदा नहीं होता है? हम सब के अंदर रस पैदा होता है। दुनिया में के अंदर अगर आप पैदल चलना चाहते हैं तो हवा भी आपका रास्ता रोकेगी और जमीन के जितने अवरोध होंगे वो भी आपका रास्ता रोकेंगे। धूल मिट्टी भी आपको लगेगी, परंतु क्या आप अपनी गति को बंद कर देंगे? जीवन का लक्ष्य यही है, जीवन का उद्देश्य यही है। क्या उद्देश्य है? कि जिस जिंदगी को हम जीना चाहते हैं, जिस जिंदगी को हम जीना चाहते हैं, उसमें जितने अवरोध आए उन अवरोधों को पार करने की क्षमता हमारे अंदर हो, हम इतने क्षमतावान हो। ईश्वर ने वो सारी क्षमताएं कहिए, विशेषताएं कहिए, वो सब हमारे अंदर दी है। आज की दुनिया से बड़े से बड़ा, धनवान से धनवान, मानी से मानी, सम्मानी से सम्मानी व्यक्ति योगी के सामने अपना सर झुकाता है। अगर इस दुनिया की कोई सबसे बड़ी दौलत है तो वो मेरे अंदर मेरे भगवान ने छुपा करके रखी हुई है। अगर उसका जागरण मैं करना चाहता हूं तो मेरा भगवान ही उसका जागरण कर सकता है, क्योंकि वो भगवान की संपत्ति है। और उसके लिए क्या करना पड़ेगा? मुझे रस लेना पड़ेगा। मैंने आप लोगों को कहा था, ध्यान का स्तर बहुत बड़ा है, आकाश के जितना, इतना बड़ा है। मैं फिर से कहता हूं, आकाश तत्व अगर क्रियाशील होता है तो चार तत्व जब क्रियाशील होते तो उनकी क्रियाशीलता उस आकाश तत्व को भी क्रियाशील करती है। ध्यान का स्तर भी मैंने बताया उतना ही बड़ा है जितना आकाश है। पर आपका ध्यान अगर क्रियाशील होगा, आंख बंद करके आप ध्यान का ढोंग कर सकते हैं, तरह तरह की बातें आप सोच में ला सकते हैं। बहुत अच्छे से समझ लेना, आज वो रास्ता आपको बताने जा रहा हूं, शायद तो इस दुनिया का सबसे सरल रास्ता होगा। मैं फिर से कह रहा हूं, अगर मेरे चेहरे पर मैल जमा है तो मेरे चेहरे की सुंदरता बाहर दिखाई नहीं देगी, मैल उसको ढक लेगा। जैसे सूरज आकाश में है पर घटा उसको ढक लेती है, वैसे ही मेरे दुर्गुण मेरे सद्गुणों को ढक करके रखते हैं। सद्गुण है आपके अंदर। मैं फिर से कह रहा हूं, कान खोल करके सुन लेना, दो ही चीजें, एक को कहते अच्छाई और एक को कहते बुराई। शायद बुरा पक्ष मेरा जग गया, परंतु कुछ अच्छा भी तो जगा हुआ है। अगर सौ प्रतिशत है तो जितने प्रतिशत में आपने बुरे को जगा लिया, बाकी अच्छा है। अब आवश्यकता किसकी है? तुम्हें अच्छाई को सपोर्ट करना है, तुम्हें केवल अपनी अच्छाई को सपोर्ट करना है।
और उसके लिए अपनी अंतर चेतना का सहारा आपको लेना पड़ेगा। मैंने कहा ये दौलत भगवान की है, भगवान के बगैर नहीं जागृत की जा सकती। मैं नहीं कह रहा गुरु को सम्मान दो, मैं किसी को नहीं कह रहा, पर आपकी अपनी आत्मा को तो कह सकता हूं कि आप अपनी अंतर आत्मा को सहयोग करो। पानी का एक स्वभाव है कि वो हमारी प्यास बुझाता है, पर पानी का एक गुण भी है कि वो हमको शीतलता भी देता है। हवा का एक गुण है कि उसमें गति है और उस गति से हमारी त्वचा को वो स्पर्श देती है, जिसके स्पर्श से हमें सहज सुखद अनुभूति होती है। गर्मी के दिन में ठंडी ठंडी हवा मिल जाए, जो कोई सुख नहीं दे सकता वो सुख हवा दे देगी। इसी तरह से हर चीज के दो पक्ष हैं, एक बाह्य और दूसरा आंतरिक। एक बाह्य और दूसरा आंतरिक। मैं मना नहीं कर रहा, आप साधनारत हैं, मैं इस बात के लिए मना नहीं कर रहा कि आप नहीं कर रहे, आप कर रहे हैं। मैल चढ़ा हुआ है तो अनुभव कैसे होगा? मैल चढ़ा हुआ है तो अनुभव कैसे होगा? कार्य तो होगा पर गुण काम नहीं करेगा। कार्य तो होगा पर गुण काम नहीं करेगा। आप त्राटक करते हैं, करते रहिए, अभ्यास भी हो जाएगा। हां, अभ्यास भी हो जाएगा। अभ्यास के करने से दीपक भी दिखने लग जाएगा, तारे भी दिखने लग जाएंगे, चंद्रमा भी दिखने लग जाएगा और सूरज भी दिखने लग जाएगा। पर गुण कहां से लाओगे? गुण की बात कह रहा हूं, वो कहां से लाओगे?
अब मैं फिर से बता रहा हूं, अगर आंतरिक गंदगियों को आप हटा लें, आंतरिक गंदगियों को आप हटा लें, तो जो बाह्य क्रियाएं चल रही है वो आंतरिक गुण पैदा करने लग जाएंगी। आंतरिक गुणों को पैदा करने लग जाएंगी, आंतरिक गुण आपके क्रियाशील हो जाएंगे। अब मैं फिर से कह रहा हूं, अभ्यास करिए, मेरा कहना मानिए। मैं बार बार कह रहा हूं, मेरा कहना मानिए। मेरा कहना मानने से मतलब है, मेरा समझाने से मतलब है, जबरदस्ती नहीं है। तो क्या कहना मानिए? ध्यान बड़ा व्यापक है, तो आप कौन सा छोटे हैं? अरे जितना बड़ा ध्यान है उतने ही बड़े आप हैं। जितना संकीर्ण आपका ध्यान है, जितना संकीर्ण आपका ध्यान है, उतने ही संकीर्ण आप हैं। याद रखना, पानी में पानी मिलाया जाए तो पानी की मात्रा बढ़ जाती है, गुण नहीं। आप धन दौलत बटोर सकते हैं, जमीन जायदाद बटोर सकते हैं, आप और दूसरे काम कर सकते हैं, परंतु अपने आप को बड़ा नहीं कर सकते। अगर आप अपने आप को बड़ा करना चाहते हैं, अंतरात्मा से आपको कितनी आत्माएं चाहती हैं, यही आपका विस्तार है। इसको आत्मविस्तार कहते हैं, इसको आत्मविस्तार कहते हैं। एक बाप भी अगर गलत काम करता है, बीड़ी पीता है, सिगरेट पीता है, गाली देता है, तो उसका अपना बच्चा ही उससे घृणा करने लग जाता है। उसका अपना बच्चा ही उससे घृणा करता है। और आप किसी दुश्मन से भी प्यार करते हैं तो वो आपसे प्रेम करता है। अर्थात आत्मीयता का बढ़ना ही आत्मा का विस्तार है। संकीर्णता एक कसाय कलमस है जो गुणों को नहीं दुर्गुणों को सक्रिय करता है। इसलिए हमें सद्गुणों को सक्रिय करना है, सद्गुणों को क्रियाशील करना है।
जबरदस्ती है क्या? ना, सहजता है, सहजता है, क्योंकि गुण आपका है, ईश्वर भी आप ही हैं, ईश्वर भी आप ही हैं, परंतु आप ऐसे ईश्वर हैं कि जो ईश्वर होकर के भी ईश्वर की कोई चलती नहीं है, बुराई की चलती है, बुराई क्रियाशील है। मैं फिर से कहता हूं, अनाज में घुन सुरैरी सीलन से पैदा हो जाते हैं कि नहीं हो जाते? उसी में से पैदा होते हैं, बाहर से नहीं आते हैं, उसी में से पैदा होते हैं। गिंडार कीड़े ये भी पैदा होते हैं। याद रखना, ये शरीर जब तक चैतन्य है, बाह्य विकार कृमि इसका कुछ नहीं बिगाड़ सकते, इस पर हमला करते रहते हैं पर इसका बिगाड़ कुछ नहीं पाते, क्योंकि इसकी क्षमता होती है। क्षमता होने के कारण ये मजबूती से अपने कार्य को करता रहता है, परंतु इसका चैतन्य तत्व निकल जाए तो 24 घंटे नहीं टिक पाएगा। इसी में ही कृमि पैदा हो जाएंगे जो इसी को खाने लग जाएंगे। आज स्थिति यही तो पैदा हो रही है कि कृमि पैदा हो चुके हैं। मैं रोक करके एक बात विषय से अलग हट करके मेरा मन है कहना चाहता हूं आपसे। ये सब साधनाएं वगैरह हम जो करा रहे हैं वो क्यों करा रहे हैं? क्या मतलब है इनका? क्यों मैं आपके पीछे पड़ा हुआ हूं? क्यों आपसे करा रहा हूं? इस पर जरा चिंतन कर लिया जाए। याद रखना, अगर आप में वो गुण पैदा हो गए तो आप अपने जीवन की शक्तिशाली शक्ति सामर्थ्यवान बन जाएंगे।
जो गुरुदेव का उद्देश्य है, महाकाल का उद्देश्य है, उसको पूर्ण करने में आप सक्रिय हो जाएंगे। अच्छा, तो मैं वाहवाही चाहता हूं, नामवारी चाहता हूं, मैंने इतना बड़ा काम कर दिया, मैं इसको चाहता हूं ना, मेरे हिस्से में उतना ही आएगा जितना मैं कर रहा हूं। अगर वाहवाही प्रशंसा मैं का चाहूंगा तो मेरा अहंकार बढ़ेगा, मैं नहीं बढ़ूंगा, मेरा अहंकार बढ़ेगा जो मुझे खा जाएगा, जो मुझे खा जाएगा। दोबारा से कह रहा हूं, अगर व्यक्ति सोया हुआ है और वो जग जाए तो वर्तमान की जो वास्तविकता है वो उसके सामने प्रकट हो जाए, उसके साथ में जो दोष दुर्गुण लगे हुए हैं वो हट जाएं, वो हटा देगा अपने आप ही। मलमूत्र के वेग को कितनी देर आदमी रोक पाता है, भूख की इच्छा को कितनी देर आदमी रोक पाता है, प्यास को कितनी देर रोकता है, दूसरी कितनी इच्छाएं उठती हैं उनको कितनी देर रोक पाता है। अगर आप अपनी जिंदगी में अपना जागरण, जीवन का जागरण आपका हो गया, आपकी वास्तविक स्थिति आपके सामने प्रकट हो गई, रोके से नहीं रुकोगे। उस समय पर आप रोके से नहीं रुकोगे, वही करोगे जो आपकी आत्मा चाहेगी। और आज वही कर रहे हो जो आपका मन चाहता है। मन में आ गए विकार, विकार इतनी बड़ी मरने को मारने को तैयार है, परंतु बदलने के लिए तैयार नहीं है। विकृत स्थिति इसको कह सकते हो, विकृत स्थिति। पर मैं फिर से कह रहा हूं, अगर आत्म जागरण हो गया तो भाई ये परिस्थिति कितनी देर टिकी रहेंगी? सोचो जरा, मैं बोल रहा हूं जो, अगर आंतरिक जागरण आपका हो गया तो बाह्य परिस्थितियां अपने आप रास्ता देती चली जाएंगी। जैसे रात्रि में टॉर्च हाथ में आ जाए तो एक बार बटन दबाते के साथ ही दूर तक गलियारा नजर आता है, वो आपकी स्थिति पैदा हो जाएगी निकट भविष्य में। बहुत लंबा समय नहीं, आज 20 दिन हुए हैं, निकट भविष्य में वो दिन भी आपके योग के रूप में, मिलन के रूप में आपके पास आ रहा है।
आत्मिक निवेदन आपसे कर रहा हूं। अब आवश्यकता उगने की है, आवश्यकता उगने की है। अपने विचार के अंदर परिपक्वता लाने की जरूरत है और उस परिपक्वता को लाना चाहते हो तो किसी भी चीज का शुभारंभ इच्छा से होता है। बीज के अंदर बैठे हुए जीव की भी इच्छा होती है, भगवान मुझे एक मौका मिल जाए, मैं भी उगूं, बढ़ूं और संसार में कुछ करके दिखाऊं, अपने जीवन से मुक्त हो जाऊं। ऐसी एक इच्छा आप भी करिए, भगवान मैं भी जगूं, उगूं, बढ़ूं और अपने जैसे अनेक फल पैदा करता हुआ इस संसार से मुक्त हो जाऊं। एक ताश खेलने वाला अपनी जिंदगी में कितनों को ताश खेलना सिखा देता है। एक बीड़ी पीने वाला कितनों को बीड़ी पीना सिखा देता है। कोई भी व्यसन है जो करता है वो अपने जैसे कितने सारे बना देता है। इस दुनिया में कोई विद्यालय नहीं चलता है। बुराई की क्रियाशीलता बड़ी तेजी से होती है, जो एक बार उसके संपर्क में आता है तुरंत उसका बन करके रह जाता है। इसलिए बुराई बढ़ती है। एक बार ऐब लग जाए तो छुप करके भी करता है उसको, कोई देख ना ले। परंतु मैं आपसे ये कहना चाहूंगा, बुराई के बगैर अगर अच्छाई हम अपने आप को लगा लें, अच्छाई को क्रियाशील कर लें, तो हमारा उद्धार हो जाए एक नहीं हो जाए। अंदर से महसूस करिए उस जागृति की जो मेरे अंदर से पैदा हो, जो मेरे अंदर से पैदा हो। यहां मैं एक बात कह रहा हूं, चेतन का मतलब है चैतन्यता और चेतना का मतलब है शक्ति। चेतना का मतलब है शक्ति। अगर आपके अंदर विचार में चैतन्यता आ रही है तो आपके जीवन में शक्ति आ रही है। चुंबकत्व के सहारे आकाश में भरे हुए उस प्राण तत्व को खींचने की क्षमता आपके अंदर पैदा हो जाएगी।
बात समझ आ गई होगी। इसी को प्राण आकर्षण प्राणायाम कहते हैं कि फिर आप सांस नहीं ले रहे हैं। सांस तो इस अवस्था के लिए है जिसमें हम बैठे हैं। मेरी ही एक अवस्था और है जिसको चैतन्य अवस्था कहते हैं। अगर चेतना ईंधन में आ गई, चेतना ईंधन में आ गई तो ईंधन चैतन्य हो जाएगा, ईंधन चैतन्य हो जाएगा। अर्थात मेरे अंदर छुपे हुए मेरे दोष दुर्गुण क्रियाशील हो जाएंगे, बुराई मिटने लग जाएगी, अच्छाई जागृत होने लग जाएगी, अच्छाई जागृत होने लग जाएगी। सोचो जो बोला जा रहा है। अगर मेरी अच्छाई जागृत हो गई तो मेरी इच्छा पर जो आधिपत्य हो जाएगा वो शक्ति का हो जाएगा। हवा की धोकनी की तरह से सांस को खींचना और छोड़ना यही जिंदगी का लक्ष्य नहीं है। उसका दूसरा एक उद्देश्य है अपनी चेतना को चैतन्य बनाना। अपनी चेतना को चैतन्य बनाना हमारा उद्देश्य है। जब आपके अंदर, जैसे मैंने कहा, आप अभ्यास करेंगे तो आपकी आंख के पर्दे पर दीपक भी जलने लग जाएगा, सूरज भी आ जाएगा, चंद्रमा भी आ जाएगा, क्योंकि प्रतिबिंब है, छाया है, वो आपकी कल्पना में प्रकट हो जाएगा। बहकावा नहीं चाहता, बहकावा नहीं चाहता। जहां आग होती है वहां दो चीज होती है, एक गर्मी और दूसरा प्रकाश। एक गर्मी और दूसरा प्रकाश। गर्मी का मतलब है तप, गर्मी का मतलब है तप। तप माने जो जला करके कुंदन बना दे, सोना, निखरा हुआ सोना बना दे।
जो इस जीवन को अमृतमय बना दे। प्रकाश यानी कि रितंबरा प्रज्ञा, रितंबरा प्रज्ञा उसको आपके अंदर जागृत कर दे। आप इतने क्षमतावान हो जाएं, इतने शक्तिशाली हो जाएं कि प्रतिकूलता को अनुकूलता में बदलने की ताकत आपके अंदर पैदा हो जाए। साधकों, मैं ये चाहता हूं कि आप अधिक से अधिक प्राणवान, ऊर्जावान बने। आपकी ऊर्जा से ये जो वातावरण है ये बदलेगा। आपकी ऊर्जा से, संगठित ऊर्जा से, संगठित शक्ति से जब आप में से हर कोई सत्य के आधार पर प्राणवान और ऊर्जावान होगा। दूसरी बात मैं अपने आप को और आपको बता रहा हूं, इस दुनिया में हर चीज में मिलने का गुण है। हवा हवा में मिलना चाहती है, पानी में नहीं। हवा हवा में मिलना चाहती है, पानी पानी में मिलना चाहता है, आग आग में मिलना चाहती है। सब अपने अपने तत्व में मिलना चाहते हैं, शांत होना चाहते हैं। क्या बोल रहा हूं आपसे? ये बोल रहा हूं, जब ये सामर्थ्य आपके अंदर पैदा होने लग जाएगी, आपके संपर्क क्षेत्र के जो भी आपके संपर्क में आएंगे, आपकी चेतना का समन्वय उनके अंदर होने लग जाएगा। एक एकाकार की स्थिति आपकी पैदा होने लग जाएगी। मैंने कहा एक ताश खेलने वाला कितने ताश खेलने वाले पैदा कर देता है, एक नशा करने वाला कितने नशेड़ी बना देता है, एक चुगली करने वाला कितनों को चुगली करना सिखा देता है। जब आपके गुणकर्मी बदल जाएंगे तो आपके संपर्क में आने वालों के कितने के गुणकर्म संपर्क में आने के कारण बदल जाएंगे। दूसरी बात एक और भी कहता हूं, आप सब में एक गुण पैदा होगा जो अभी इतने सारे अनुष्ठान कर रहे हैं, बात को सुन रहे हैं और उसको फॉलो कर रहे हैं। अगले दिनों क्या होगा?
आपकी अच्छाइयों का एक समन्वय होगा, एक समुच्चय बनेगा, एक शक्ति बनेगी जो बुराई को मार भगाएगी। जो बुराई को मार भगाएगी वो शक्ति आपके अंदर पैदा होगी। बोलो, क्या वो शक्ति आप नहीं बनना चाहते? अगर बनना चाहते हैं तो स्वभाव बनाइए। प्राणायाम ये तो उदय करना है। आपने मन बनाया पंद्रह मिनट प्राणायाम करूंगा तो उसे आदत में उतार रहे हैं, परंतु हर सांस ही आपका प्राणायाम बन जाए तो आपके अंदर एक इच्छा जा करके बैठ जाए, मैं सांस नहीं खींच रहा हूं, प्राण को खींच रहा हूं, मैं सांस को नहीं खींच रहा हूं, प्राण को खींच रहा हूं। अगर ये अवस्था आपके, आपके अंदर पैदा हो जाए, सोचो आपकी क्या अवस्था होगी। आप अपने आप ही अपना अनुमान लगाइए आपकी स्थिति क्या होगी। तो अभ्यास करना शुरू कर दें, कोई बात नहीं, भूल जाते हैं पर कभी तो याद आएगी। अरे 24 घंटे में से सारे घंटों को मिनट मिनट को जोड़ करके लगाया जाए, आपने प्राणायाम किया और आधा घंटा निकल आया, उन सारी मिनटों को जोड़ करके आधा घंटा बन गया, तो सच्चा प्राणायाम आपका आधे घंटे का हो गया, जो आपने किया नहीं हो गया, जो आपने किया नहीं हो गया। इसलिए आपसे एक बात कह रहा हूं, जो किया जाता है वो दिखावा है, वो कुछ सांस लेने और छोड़ने की क्रिया, हवा को भरने और छोड़ने की क्रिया कर लेते हैं, परंतु उस प्राण तत्व को आकर्षित नहीं कर पाते जो वास्तव में प्राण तत्व है। दूसरा बताया अंतः त्राटक। अंतः त्राटक, समय ज्यादा हो रहा है, अंतः त्राटक का थोड़ा सा भी बता पाऊंगा।
मैंने कहा हर प्रकाश त्राटक है, हर प्रकाश त्राटक है। मैंने कल कहा था कहीं आग जल रही है, दीपक जल रहा है, सूरज जल रहा है, इसी को त्राटक नहीं कहते हैं। वास्तविक त्राटक ये है, जब अंदर का ज्ञान पैदा होता है और बुराइयों को जला करके मिटाने की क्षमता की बात अंदर से संकल्प के रूप में उभर करके आता है, वो आंतरिक प्रकाश ही आंतरिक त्राटक है, जो हमारे अंदर सद्बुद्धि पैदा कर दे, जो हमारी बुद्धि में सद्बुद्धि को पैदा कर दे, जैसे प्राण में, जैसे सांस में प्राण को पैदा कर दे, ऐसे ही वो अंतः त्राटक हमारी बुद्धि में सद्बुद्धि रितंबरा प्रज्ञा को पैदा कर दे, वो अंतः त्राटक है। वो अंतः त्राटक है। बाह्य त्राटक तो आप करते रहते हैं, पैसे कमाने हैं, बुद्धि का भी प्रयोग करते हैं, ध्यान भी करते हैं और सोचते भी हैं, ये भी तो ध्यान योग है। परंतु अपने अंदर उस मजीज धुली हुई सद्बुद्धि को जो पैदा कर दे, जो हमारी सद्बुद्धि को ही दे दे, आंतरिक शक्ति को पैदा कर दे, उसी को आंतरिक त्राटक कहते हैं। प्राण शक्ति का शरीर में जीवनी शक्ति के रूप में बलिष्ठता, दृढ़ता, प्रतिकूलताओं को सहन करने की क्षमता के रूप में मिलता है। मन में प्राण की मात्रा बढ़ती है, आभास, अनुभूति, साहस, स्फूर्ति, पराक्रम, पुरुषार्थ, धैर्य, संतुलन, ये गुण पैदा करती है। एक सुनिश्चित दृष्टिकोण पैदा करती है, प्रचंड संकल्प शक्ति को पैदा करती है। मैंने कहा भी था, अनुष्ठान अगर पूरा होगा तो संकल्प शक्ति के साथ के कारण होगा। प्रचंड संकल्प शक्ति आपके अंदर पैदा हो जाए, ये विशेषताएं अगर आपके अंदर पैदा हो गई तो हर दृष्टि से आप निखरते, सुसंपन्न होते हुए, सर्वतोमुखी प्रगति के पथ पर चलते हुए, इन्हीं विभूतियों के सहारे आप आगे बढ़ते हुए चले जाएंगे। परंतु व्यक्तित्व जिस आधार पर अंतः प्रतिमा से सुसंपन्न होता है, उच्च स्तरीय उद्देश्य पूरे करता है, उसे प्राण शक्ति के रूप में ही जाना जाता है। प्राण शक्ति के रूप में ही जाना जाता है। इस तत्व का जितना संचय आप कर लेंगे, प्राण तत्व का कह रहा हूं, आग जब जलती है जब उसकी क्षमता बढ़ जाती है। छोटी सी अंगारी होती है, उसको बढ़ाते हैं, पर जब वो दहक जाती है तो उसमें से लपटे उठना शुरू हो जाती हैं, लपटे उठना शुरू हो जाती हैं। मैं फिर से कहता हूं, भट्टी की शुरुआत भी छोटी सी चिंगारी से की जाती है, परंतु ईंधन को झोंक झोंक करके, मात्र ईंधन झोंकने की बात नहीं है, अंदर की आग की क्षमता को बढ़ाने की बात है। जैसे वो बढ़ती जाती है, सूखा ईंधन डालते जाओ, वो बढ़ती जाएगी, और एक समय ऐसा आएगा कि जब पूरी तरह से भट्टी जल जाएगी तो गीला सूखा कैसा ही आप डालते जाइए, कैसा ही आप डालते जाइए, फटाफट वो उसके गीलेपन को मिठा करके उसको अपने में जलाती हुई चली जाएगी। अगर इस तत्व का संचय आपने कर लिया तो समझ लेना, एक बात को समझ लेना कि तुमने उतनी मात्रा में वास्तविक क्षमता को, सामर्थ्य को संपादित कर दिया, अपने अंदर संपादित कर दिया। आज बहुत जोर दिया गया है प्राणायाम के ऊपर। निरंतर आप अपने ध्यान को ढूंढ करके लाएं, कहां चला गया। हर सांस के साथ में प्राणायाम हो, आप सांस ना खींचें। जैसे दूध के अंदर घी मिला है, आप पी तो दूध रहे पर साथ में घी भी जा रहा है। आप उस प्राण ऊर्जा को अपने अंदर संग्रहित करें जो आपकी शक्ति को, जैसे, अच्छा मुझे एक बात कहनी और है, बूढ़े आदमी को घी खिलाया जाए तो वो जवान हो जाएगा, उसके अंदर का पाचन तंत्र ही जब कमजोर हो जाएगा तो घी काम नहीं करेगा। बाह्य शक्ति भी तभी काम करती है जब आंतरिक शक्ति करती है।
जो आप इस तरह का ध्यान आकर्षण प्राणायाम करेंगे, आप ध्यान को ढूंढ करके लाएंगे, कहां भटक गया, प्राणायाम कर। सांस को खींचने के साथ, सांस तो स्वाभाविक है, पर उस सांस में प्राण रूपी घी आपके अंदर जाना चाहिए और आपका सिस्टम उसको पचाता चला जाए। मैं प्राणवान हो रहा हूं, मैं प्राणवान हो रहा हूं, इस तरह का भाव आपके अंदर जगता चला जाए और आप प्राणवान बनते चले जाएं। आज इतना ही अभ्यास करना। अभी इसके अंदर पैदा करना है नाद योग और उससे पहले त्राटक, त्राटक फिर नाद योग, बाद में मुद्रा आएगी, फिर उसको प्रकट करेंगे। आज की बात यहीं पर संपन्न। ओम शांति ही शांति ही शांति।